हलो फ्रेंट मैं हूँ विकास और आप सभी का स्वागत करता हूँ nolideach kingdom में फ्रेंट्स आज कल की भाग दोड की दुनिया में लोग जहां देरे देरे career conscious होते जा रहे हैं business conscious होते जा रहे हैं वही देरे देरे उन्होंने अपनी health को negligence करना भी शुरू कर दिया है और इसी negligence का परिणाम है lower back pain यानि की कमरदर्द की शिकायत आपको जानकर जरूर अश्चर होगा कि हर साथ में से एक आदमी को आजकल कमरदर्द की शिकायत है और इसी के चलते लोग लाखों रुपया खर्च कर रहे हैं इसके इलाश पर फ्रेंट्स आज का हमारा जो वीडियो है वो आधारिते उन सब टिप्स और टेकनिस के उपर जिनके थुरू आप अपने कमरदर्द को मैनेज कर सकते हैं घर पर ही सिर्फ 15 मिन उन्हें फॉलो करकर यदि आप इन टिप्स को और इन मुवमेंट्स को गर पर फॉलो करते हैं तो आपको कमरदर्द की शिकायत कभी नहीं होगी तो बिना समय गवाई चलते हैं उन टेकनिस के पास जिनके थुरू आप भी सब करने वाले हैं आईए तो आईए फ्रेंट्स कमरदर्द को रोकने के कारणों पर बात करने से पहले हम ये समझते हैं कि आखिर ये दर्द होता क्यों है और इसकी वज़य क्या है वैसे तो कमरदध होने के कई कारण हो सकते हैं जैसे कि हड्डियों का कमजोर होना रीट के हड्डी का टेड़ा होना या उसमें किसी तरह की बिमारी होना लेकिन रूटीन लाइफ में जो सबसे ज़्यादा कमरदध के लिए जिम्मेदार करण है वो है जुक कर किसी भी भरी चीज को उठाना, अजीबो गरी तरीके से मुढ़ना, किसी सामान को धक्का देना या खीचना या उठाना, लंबे समय तक खड़े रहना, लंबी सिटिंग जिसे ड्राइविंग या कम्प्यूटर पर सही तरीके से ना बैठना, कमर में जटका आने की मसल्स में खिचाव पैदा होता है, जिसका सीधा असर हमारी कमर के निचले हिस्से पर होता है, और एक बार अगर आपको ये खिचाव हो गया, तो आपको इस प्रॉलम के लक्षण भी देखने को मिल सकते हैं, ये लक्षण इस प्रकार है, कमर में लगातार दर्द ब बताएं, और साथ ही ये तरीकी अपना है, जिससे आपको 100% कमर दर्द से राहत मिलेगी, हमेशा ठीक से खड़े हो ये, लंबे समय तक एक ही पोजिशन में खड़े होने से बचिए, और अगर फिर भी आपको किसी कारण खड़ा होना पड़ रहा है, तो किसी छोटे पेर र पास रखते वे उठाएं, किसी भी सूरत में आगे जुक कर भारी समान उठाने से बचे, ठीक से बैठें, हमेशा बैठने के लिए कमर के निचले हिस्से और हातों को सहरा देने वाली कुर्सी को चुने, कमर के कारू को बनाया रखने के लिए कुर्सी पर कमर के पीछे प्राम दैग लगते हैं, लेकिन सच यह है कि यह हमारी कमर के सबसे बड़े दुश्मन है, इसलिए रेकमेंड किया जाता है कि आप हमेशा किसी फ्लैट या हार्ड सर्फेस पर ही सोएं, अच्छा होगा कि आप वोडन बैड पर सिर्फ दरी बिचा कर सोएं, वजन कम करें, यदि आपका वजन जादा है, तो प्लीज अपने वजन को जरूर कम करिए, क्योंकि जितना वजन जादा होगा, उतना ही कमर पर प्रेशर बढ़ेगा, उचे हील के जोते सेंडल ना पहने, उची हील आपकी बॉड़ी के सेंटर ऑफ ग्रेविटी यानि कि भार केंडर को प सबसे पहले आप किसी फ्लेट सर्फेस पर लेट जाएं, और एक एक करके अपनी लेफ्ट और राइट टांग को 45 डिगरी तक उपर उठाएं, और धीरे से नीचे रखें, नेक्स्ट एक्ससाइज में आप सीधे लेट कर अपनी टांगों को नीचे से पकड़ें, और कमर को बीच में से उठाएं, हो सकता है कि आपको शूर शूर में काफी दिक्कत आए, इस एक्ससाइज को आप धीरे धीरे अपनी कैपासिटी के अनुसार करते रहें, अगली एक्ससाइज में आप सीधे लेटें, और दोनों हातों को सिर के पीछे रखें, साथी दोनों पैरों को छिपका कर मोडते हुए, अपने गुटनों को अपने सीने की तरफ लाएं, और फिर अपने दोनों हातों से पकड़ कर कुछ समय तक इस पोजिशन को होल्ड करके रखें, अब आप सीधे लेटे हुए, अपने दोनों हातों को फैलाते हुए, सिर्फ अपने सीधे पैर को बॉडी से दू ले जाएं और वापस लाएं ठीक ऐसा ही उल्टे पेर के साथ भी करें आप सीधे लेटे हुए अपने पेर को बिना मोडे 90 डिगरी तक उपर लाएं और फिर इसे लेफ साइड में जुकाएं ठीक इसी वक्त बॉडी के उपर के हिस्से को राइट साइड में यही एक्सरसाइज उल्टा पेर उठा के भी करें नेक्स्ट आप उल्टे लेट जाएं और दोनों हाथों के बल अपनी बॉडी के आगे के हिस्से को उपर उठाते हुए छत की तरफ देखें कुछ समय तक आप इस पोजिशन को मेंटेन करें और धीरे धीरे फिर रिलेक्स हो जाएं नेक्स्ट आप उल्टे लेट जाएं और अपने पैरों को दोनों हाथों से पकड़ कर उपर की और उठें और कुछ समय तक इस पोजिशन को मेंटेन रखें यही नहीं फ्रेंट्स इन एक्सेसाइजिस के साथ आप अपना रूटीन का खाना पिना भी बदलें जैसे की खूप सारा पानी पिएं फ्रूट्स, सलाद और दाले खाने में ज़्यादा लें तुलसी, अदरक, मेहंदी, लहसून, प्याज, हल्दी जैसे एंटी इंफ्लमे जैतुन का तेल, हरी चाय, और चमकिले रंके फल और सब्जियां जैसे की गोभी और पालक, स्पाइनल कोड में सुजन को कम करने का भी काम करते हैं, इन्हें आप ज़रूर लें, इनके अलाबा कुछ ऐसी चीजें हैं जिनसे आपको दूरी बनानी हैं, वो हैं फास्ट फू करते हैं, आइए डिसकस करते हैं वो सारी इलाज जो एक्च्वल में आपके लिए बेकार हैं और आप उन्हें ट्राइब भी ना करें, इसमें सबसे पहले हमारे पास से एस्पिरीन और आइबी बूफेइन, यह थोड़े समय के लिए दर्द दूर करते हैं, लेकिन इनके इ गैजेट बनाले वाली कंपनिया दर्द से चुटकारा दिलाने के तमाम दावे करती हैं, लेकिन रियालेटी यह है फ्रेंड्स कि इसका कोई असर नहीं होता है, रिसर्च ने बताया है कि इनका इस्तमाल करना टाइम वेस्टिंग है, आशा है दोंस्तों, यह जानकरी आपक में अपने मोबाइल पर मिलते रहें, थैंक यू सो मुच, थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो,